जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे एसओबी और एनओएस के बीच में, यानी कि साउदर्न ब्रेव और यहाँ पे नॉर्थन सुपर चार्ज की टीम्स के बीच the hundred का जो मैच नंबर आठ खेला जाएगा, इसको डिटेल में कवर करेंगे। वीडियो आप लोग कंप्लीट देखना, कोई भी स्टेट्स या फिर कोई भी इन्फॉर्मेशन आपको मिस नहीं करनी। आज के मैच में कौन से प्लेयर्स को आप लोग अपनी टीम में पिक करोगे भाई, अपनी टीम में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के बेस्ट ऑप्शन में कौन से प्लेयर को लेकर चलोगे, सारी चीज़ें हम लोग आगे वीडियो में कवर करेंगे। तो वीडियो कंप्लीट देखना, किसी भी प्रकार की इन्फॉर्मेशन आपको बिल्कुल भी मिस नहीं करनी है। अगर दोनों टीम्स के परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों, तो सबसे पहले एसओबी की जो टीम रहेगी, यानी कि जो साउदर्न ब्रेव की टीम है, ये अपना दो मैच में से एक मैच विन कर चुकी है, जबकि एक मैच अपना हार चुकी है। और दूसरे साइड अगर एनओएस की टीम की बात करें तो इसने अपना एक मैच खेला जो कि इनका भैया टाई हो गया था, यानी कि जो ड्रॉ हो गया था, टाई नहीं एक्चुअल में ड्रॉ मैच खेला गया था, क्योंकि बारिश की वजह से वो मैच कंप्लीट नहीं हो पाया, ठीक है। तो दोनों टीम्स आपको नॉर्मली काफ़ी बढ़िया टीम्स मिलेगी। तो सारी चीज़ें डिटेल में डिस्कस करेंगे, वीडियो आपको कंप्लीट वॉच करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना। सबसे पहले चैनल पर नहीं होते और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना। आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना। Telegram Channel के साथ में नहीं जुड़े दोस्तों, इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाओगे, सबसे ऊपर टॉप में आपको एक पिंड comment मिलेगा, वहाँ पे Telegram Channel का लिंक है, सिंपली आप लोग वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। टॉस के बाद में कोई भी अपडेट्स होंगी, फाइनल टीम में कोई भी चेंज होगा या फिर इस मैच की जो भी फाइनल टीम रहेगी टॉस के बाद, वो आपको Telegram Channel पर जरूर से अपडेट की जाएगी। तो टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना भाई comment सेक्शन में, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पर आपको Telegram Channel का लिंक मिल जाएगा। अब यहाँ से देखो मैच की बात करते हैं तो वेन्यू रहेगा द रोज बाउल, साउथहैम्पटन के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। टोटल इस वेन्यू पे 10 जो है यहाँ पे the hundred के मैचेस खेले जा चुके हैं, जहाँ पे तीन फर्स्ट बैटिंग ने और सात यहाँ पे सेकंड बैटिंग ने विन करे, मतलब थोड़ा सा एडवांटेज आप लोग देख पाओगे सेकंड बैटिंग करने वाली टीम के फेवर में कहीं ना कहीं हमें जरूर से देखने को मिल सकता है। एवरेज जो स्कोर है लगभग एक के आसपास है। अब देखो यहाँ पे ना रन नॉर्मली हमें काफ़ी बढ़िया देखने को मिलते हैं, जो कि आप लोग यहाँ पे स्कोरिंग पैटर्न को देख के भी समझ पाओगे। एक सौ दस से कम एक बार स्कोर बना, लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि भैया एक सौ पैंतीस प्लस का जो स्कोर है वो इस वेन्यू पे सात बार बन चुका है। अब देखो टोटल इस वेन्यू पे दस ही मैचेस खेले गए the hundred के, ठीक है, जिसमें से सात मैच ऐसे जहां पे एक सौ पैंतीस प्लस का स्कोर बना है। तो आप लोग ये समझ पाओगे अब कि यहाँ से कम से कम एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस का तो ये वेन्यू जरूर रहेगा। मतलब जो भी टीम पहले बैटिंग करना है वो कम से कम एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस रन अगर करती है तो वो अपने लिए डिफेंड करने के चांसेस जरूर बना सकती है या फिर मैच को विन करके जा सकती है। लेकिन अगर इस वेन्यू पे फर्स्ट बैटिंग ने एक सौ तीस या फिर एक सौ पच्चीस के आसपास स्कोर किया तो भाई फिर उसको डिफेंड करना काफ़ी ज़्यादा डिफिकल्ट हो सकता है। तो एटलीस्ट एक सौ पैंतालीस के हिसाब से आप लोग अपना टीम सिलेक्शन जरूर करोगे, क्योंकि कंडीशंस कहीं ना कहीं इस वेन्यू पे बल्लेबाजों को हेल्प जरूर से करने वाली होंगी। उसके बाद में रिसेंट मैचेस की बात करते हैं भाई, यहाँ से आप लोग देख पाओगे जो लास्ट मैच हुआ था इस वेन्यू पे वो चार अगस्त दो हज़ार तेईस को हुआ था। साउदर्न ब्रेव की टीम एक सौ सैंतालीस, वेल्स फायर ने एक सौ पैंतालीस करे, दो रन से यहाँ पे साउदर्न ब्रेव की टीम ने मैच को विन किया। ये रिसेंटली मैच है, आप लोग देख भी पाओगे, ठीक है। और स्कोर भी देख सकते हो एक सौ चालीस, एक सौ पैंतालीस, जो कि मैंने अभी आपको बताया कि एवरेज स्कोर इतना रहेगा। फास्ट की बात करें ग्यारह विकेट मिले स्पिन को इस मैच में, तीन विकेट हमें देखने को मिले थे। उसके बाद में सेकंड मैच दो सितंबर दो हज़ार बाईस के सीजन का लंदन स्पिरिट की टीम ने एक सौ पचास करे, मैनचेस्टर ओरिजिनल्स की टीम ने यहाँ पे चेज कर दिया भाई एक सौ इक्यावन रन बना के, पांच विकेट से मैनचेस्टर ओरिजिनल यानी कि एमएनआर की टीम ने विन किया। एक बार फिर से डेढ़ सौ के आसपास हमें स्कोर देखने को मिला, फास्ट को सात विकेट मिले तो स्पिन को इस मैच में मिले थे भाई सब पांच विकेट। उसके बाद में नीचे आएंगे, यहाँ से मैच नंबर तीन की बात करें, दो सितंबर दो हज़ार बाईस का मैच है, साउदर्न ब्रेव वुमेन्स की टीम ने एक सौ और टीआरटी वुमेन्स यानी कि ट्रेंट रॉकेट वुमेन्स की टीम ने 132 रन करे, दो रन से यहाँ पे साउदर्न ब्रेव वुमेन की टीम ने मैच को विन किया। फास्ट को चार विकेट मिले, स्पिन को सात विकेट मिले, बट यहाँ पे भी देखोगे वुमेन के मैच में भी 135 के आसपास स्कोर बनाए। तो मैंने आपको रिसेंटली क्या बताया था कि इस वेन्यू पे कम से कम 145 के हिसाब से आप लोग अपना टीम सिलेक्शन करो। अगर फर्स्ट बैटिंग वाली टीम 145 में जितने ऐड करेगी वो अपने मैच को विन करने के या फिर स्कोर को डिफेंड करने के चांसेस जरूर से बनाएगी। तो इतने स्कोर के हिसाब से आप लोग अपना टीम सिलेक्शन कर सकते हो। बाकी फास्ट और स्पिन में भी देख पाओगे ज़्यादा कोई डिफरेंस नहीं है, लेकिन नॉर्मली फॉरेन कंडीशंस में क्या होता है कि भैया फास्ट बॉलर्स को थोड़ी ज़्यादा हेल्प होती है, ठीक है। स्पिन देखो विकेट लेके जा सकती है, लेकिन स्पिनर के लिए ना विकेट की साइड से यानी कि पिच की साइड से आपको ज़्यादा हेल्प नहीं दिखेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि भाई विकेट के ऊपर गेंद गिरने के बाद में आपको टर्न होता हुआ दिखेगा, वो चीज़ नहीं है। बल्लेबाज हिटिंग करने के चक्कर में विकेट दे दे स्पिन को तो एक अलग चीज़ रहेगी, बाकी पिच की साइड से आपको स्पिन के लिए ज़्यादा हेल्प यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगी। तो मेनली आपके लिए फास्ट बॉलर्स ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। हेड टू हेड मैचेस की बात करें, दो मुकाबले हुए दोनों टीम्स के बीच में, एक यहाँ पे नॉर्दर्न सुपर चार्ज ने विन किया तो एक विन किया यहाँ पे भैया साउदर्न ब्रेव की टीम ने। मैच नंबर एक देख लो जो कि दोनों टीम्स के बीच में हुआ था भैया इकतीस अगस्त दो हज़ार बाईस। नॉर्दर्न सुपर चार्ज एक सौ पैंतीस, साउदर्न ब्रेव एक सौ उन्नीस बना पाई। सोलह रन से एनओएस की टीम ने यानी कि नॉर्दर्न सुपर चार्ज की टीम ने मैच को विन किया। मैच नंबर सेकंड सात अगस्त दो हज़ार इक्कीस, नॉर्दर्न सुपर चार्ज एक सौ अट्ठाईस, साउदर्न ब्रेव ने एक सौ इकतीस बना के चेज किया। तो ये तो आपको मैं नॉर्मली बता रहा हूँ, बाकी आपके इतने ज़्यादा काम की ये चीज़ें हैं नहीं। अब देखो इंपॉर्टेंट चीज़ें स्टार्ट हो गई। यहाँ से देखो सबसे पहले बात करेंगे नॉर्दर्न सुपर चार्ज की टीम जो रहेगी इनकी पॉसिबल प्लेइंग इलेवन के बारे में, और सभी प्लेयर के जितने भी मैं आपको स्टैट्स बताऊँगा ना, हम लोग the hundred के जो मैचेज है ना उनके स्टैट्स देखेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले एनओएस की टीम की बात करते हैं भाई, एडम लिथ रहेंगे, चौदह मैच है, तीन सौ उनतालीस रन से साढ़े छब्बीस का एवरेज और दो विकेट इनके नाम है। काफ़ी तगड़े प्लेयर है, हार्ड हिटर बल्लेबाज है भाई। उसके बाद में टॉम बेंटन पंद्रह मैच में एक सौ उनासी रन से साढ़े बारह का एवरेज है, मतलब टॉम बेंटन का the hundred के मैचेस में उतना कुछ बढ़िया परफॉर्मेंस हमें देखने को नहीं मिलता। बाकी आप लोग अपनी टीम से ड्रॉप भी कर सकते हो अगर रिस्क उठा सकते हो। उसके बाद में मैट शॉर्ट जो कि लास्ट मैच अपनी टीम में कैप्टनसी में भी था, गेंदबाजी भी करवाई थी और दो विकेट निकाले थे भाई, और बैटिंग में भी एक बंदा आपको ऊपर बैटिंग करता हुआ दिखेगा, अच्छे पॉइंट करके दे सकता है। हार्ड हिटर बल्लेबाज है, बीबीएल के स्टैट्स देखोगे बहुत तगड़े आपको मिलेंगे भाई, खतरनाक प्लेयर है। और आईपीएल के अंदर भी इस साल की अगर बात करें तो एक एवरेज परफॉर्मेंस इन्होंने दिखाई थी, क्योंकि ज़्यादा मैचेस खेलने का मौका मिला नहीं था, काफ़ी नीचे हुए बैटिंग कर रहे थे भाई, लेकिन प्लेयर टैलेंटेड है, आप लोग अपनी टीम में जरूर पिक करोगे और कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी की चॉइस में भी लेके चल सकते हो। उसके बाद में हैरी ब्रूक रहेंगे, बारह मैच में दो सौ चौहत्तर है, साढ़े चौंतीस का एवरेज है। एडम हाउस मेरा फेवरेट प्लेयर है, अगर आपको कोई लोअर ऑर्डर में बढ़िया प्लेयर चाहिए ना तो आप लोग यहाँ पे एडम होसे के साथ में जा सकते हो। नौ मैच में एक सौ बयासी रन से तैंतीस का एवरेज है। डेविड वीजा दस मैच एक सौ तिरपन रन से सात विकेट है। बल्लेबाजी में भी आपको अच्छे पॉइंट दे सकता है, मतलब बैटिंग बैकअप आपको दे सकता है, प्लस आपके लिए गेंदबाजी में कम से कम दस गेंदें तो मेरे हिसाब से इनको जरूर करनी चाहिए। बाकी बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों में पॉइंट्स आपको देगा, तो आप लोग अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो। उसके बाद में वेन पार्नेल तीन मैच में पांच विकेट है जो कि टीम की कैप्टनसी करेंगे। आदिल रशीद रहेंगे, सोलह मैच में इक्कीस विकेट है। रीस टोपले के नाम तेरह मैच में दस विकेट, ब्राइडन घर से सात मैच में तीन विकेट है। उसके बाद में सैफ जेब लास्ट मैच खेले थे, बस जो है the hundred का, बट इनको वहाँ पे बैटिंग करने का मौका नहीं मिला था, ठीक है। तो ये पूरी दोस्तों आपको नॉर्दर्न सुपर चार्ज की टीम दिखेगी। अब इनकी साइड से जो इंपॉर्टेंट पिक है वो मैं एक बार आपको बता दूं। देखो नॉर्मली बैटिंग सेक्शन के अंदर Adam Lyth, Tom Banton, Matt Short, Harry Brook, यहाँ पे भैया एडम होसे, सारे काफ़ी बढ़िया प्लेयर हैं, लेकिन सभी को तो टीम में पिक नहीं कर पाएंगे ना। अगर एक ही टीम की साइड से सभी प्लेयर को पिक करेंगे तो सेकंड जो टीम है उसकी साइड से आपको प्लेयर्स को ड्रॉप करना पड़ेगा। देखो अकॉर्डिंग टू परफॉर्मेंस अगर बात करी जाएगी एडम लिथ रहेंगे, लेकिन हिट एंड मिस वाले प्लेयर है, ये आप लोग ध्यान में रखोगे। मैट शॉर्ट मेरे हिसाब से इंपॉर्टेंट है। हैरी ब्रुक साढ़े चौंतीस का एवरेज है, मतलब the hundred के मैचेस में बढ़िया परफॉर्म दे सकते हैं, ठीक है। हैरी ब्रुक या फिर एडम होसे, ठीक है, इनमें से कोई एक प्लेयर आप लोग अपनी चॉइस से रखना, क्योंकि एडम होसे भी काफ़ी बढ़िया प्लेयर है, तीस के आसपास इनका भी एवरेज है और तीन मैच कम खेले हैरी ब्रुक से, अगर तीन मैच और खेलेंगे तो शायद और ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस दे सकते हैं। बाकी थोड़ा सा नीचे बैटिंग करते तो उतनी ज़्यादा गेंदें खेलने का मौका भी नहीं मिलता। अगर आपको देखो ये लगता है कि भाई तो ऐसा प्लेयर आपको चाहिए जो ज़्यादा गेंदे खेले, तो फिर आप लोग हैरी ब्रुक के साथ में जाओ। अगर आपको लोअर ऑर्डर में हिटिंग वाला प्लेयर चाहिए ना, तो आप लोग यहाँ पे एडम होसे के साथ में जा सकते हो। अगर खुदा का खास्ता यहाँ पे दो विकेट जल्दी गिरते हैं तो एडम होसे आपके लिए बहुत बढ़िया यूनिक पिक बनेगा। तो ये ध्यान में रखना, बेंटन के साथ में सेफली खेल सकते हो, लेकिन यहाँ पे साढ़े बारह के आसपास एवरेज है the hundred के मैचेस में, उतना कुछ खास नहीं है, लेकिन प्लेयर टैलेंटेड है, वो चीज़ तो माननी पड़ेगी। उसके बाद में David Wiese I think important, Wayne Parnell को ट्राई करो, आदिल रशीद जो कि स्पिन गेंदबाजी करेंगे ट्राई कर सकते हो, रीस टोपले के साथ में जा सकते हो, ब्राइडन कार से, ठीक है। ये पांच प्लेयर आपको दिखेंगे, कम से कम दो तो आप लोग अपनी टीम में जरूर से पिक कर लेना। उसके बाद में नीचे चलते भाई एक बार देखते हैं साउदर्न ब्रेव की टीम। यहाँ से देखोगे Finn Allen hit and miss वाला प्लेयर, जैसा कि आपको बताया कि Adam Lyth hit and miss वाला प्लेयर है, तो आपको साउदर्न ब्रेव की टीम की साइड से भी भाई यहाँ पे फिन एलन जो है हिट एंड मिस वाला प्लेयर दिखेगा। दस मैच में दो सौ चौदह इक्कीस का एवरेज है। डीवन कॉनवे थोड़ा टिकाऊ बल्लेबाज है, विकेट जल्दी से थ्रो करेगा नहीं, काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी सामने वाली टीम को करनी पड़ेगी अगर यहाँ पे डीवन कॉनवे का विकेट निकालना है, वरना ये बंदा अपना विकेट थ्रो करके नहीं जाएगा। छः मैच में एक सौ सत्रह रन से साढ़े उन्नीस का एवरेज है, जो कि the hundred के मैचेस में उतना कुछ खास मुझे नहीं लगा ओपन करने वाले प्लेयर की साइड से। जेम्स विंस बीस मैच में तीन सौ छियासी साढ़े चौबीस का एवरेज है, टीम की कैप्टनसी अब तक उतना इंपैक्ट नहीं छोड़ पाई इस सीजन की अगर बात करें। लुइस डुप्लोय बारह मैच में दो सौ चौरासी है, साढ़े पच्चीस का एवरेज है। मिडल में आपको कोई बढ़िया प्लेयर चाहिए तो आप लोग इनके साथ में जरूर जाओगे, स्टार लगा लेना। उसके बाद में जियोस गार्टन नहीं है भाई, पंद्रह मैच में सड़सठ रन है, सोलह विकेट इनके नाम है, बढ़िया प्लेयर है, ऊपर बल्लेबाजी करने भी आ सकता है, लेकिन इनके पास में जियोस गार्टन से पहले टिम डेविड की ऑप्शन है, जो कि तगड़े हार्ड हिटर बल्लेबाज है। मेरे हिसाब से टिम डेविड को जो है ऊपर बैटिंग करवा सकते हैं। फिर जस्ट आपको यहाँ पे देखो गार्टन इनके नीचे आपको बल्लेबाजी करते हुए दिख सकते हैं। अब गार्टन इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि ये आपको गेंदबाजी भी कर डाल के देगा, उस वजह से मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक है। तो स्टार मार लो गार्टन के साथ में आप लोग अपनी टीम में जरूर से चलोगे, चाहे आप लोग फिर अपनी टीम से टिम डेविड को ही ड्रॉप क्यों ना करो, ठीक है। जेम्स फुलर दस मैच में बासठ रन से नौ विकेट इनके नाम है। क्रिस जॉर्डन पंद्रह मैच में एक अड़सठ रन से पंद्रह विकेट है। लास्ट मैच भाई साहब बंदे ने क्या पारी खेली थी सत्तर रन की, ज़बरदस्त हिटिंग करी थी भाई, क्योंकि साउदर्न ब्रेव की जो टीम थी ना एक तरफा यहाँ पे कोलैप्स करके इनकी बैटिंग जा चुकी थी और काफ़ी नीचे बैटिंग करते हुए जॉर्डन ने तगड़े रन मारे भाई साहब लास्ट मैच में, ठीक है। पंद्रह मैच है, एक सौ अड़सठ रन से पंद्रह विकेट है। कंप्लीट अपनी बीस गेंदें आपको डाल के देगा। इवन डेथ के अंदर आपको गेंदबाजी करता हुआ भी दिखेगा, जो कि सबसे बड़ा प्लस पॉइंट रहेगा। रेहान अहमद रहेंगे, सात मैच में छत्तीस रन से चार विकेट है, स्पिन आपको करते हुए दिखेंगे। उसके बाद में क्रैग ओवरटन छः मैच में नौ विकेट है। टाइमल मिल्स तेरह मैच में ग्यारह विकेट है, जो कि आपको जो है स्लोअर वंस का काफ़ी बढ़िया यूज करते हुए दिखेंगे। लेफ्ट आर्म फास्ट आपको गेंदबाजी करते हुए दिखेंगे, काफ़ी बढ़िया प्लेयर है यहाँ पे भैया। ये तीन प्लेयर तो स्टार मार लो, ठीक है। क्रिस जॉर्डन, क्रैग ओवरटन और यहाँ पे टाइमल मिल्स तीनों आपको फास्ट गेंदबाज दिखेंगे। यहाँ से जेम्स फुलर रहेंगे, जियोस गार्टन रहेंगे और भाई रेहान अहमद, इनके पास में छह गेंदबाजी विकल्प आपको दिखेंगे। इनमें से देखो किसी ना किसी के ओवर तो यहाँ पे ये मान के चलो जरूर कटोंगे, ओवर तो नहीं भाई गेंदें जरूर कटोंगी, क्योंकि एक गेंदबाज मैक्सिमम यहाँ पे बीस गेंदें डाल के जा सकता है। वो आपको पता होगा कि the hundred के रूल्स क्या है, ठीक है। किसी ना किसी के गेंदें ज़रूर कट होगी। आई थिंक यहाँ पे फास्ट बॉलर्स की ही कम हो सकती है, क्योंकि इनके पास में स्पिन डिपार्टमेंट में आपको रेहान अहमद दिखेंगे। अगर इन्होंने कंप्लीट बीस गेंदें डाल दी ना तो ये मान लो किसी ना किसी फास्ट बॉलर की यहाँ पे भैया गेंदबाजी ज़रूर कट होने वाली है। इनकी साइड से इंपॉर्टेंट पिक्स की बात करूँ, देखो सबसे पहले तो आपको बता दिया भाई जो फिन एलन रहेगा ये तो हिट एंड मिस वाला प्लेयर है, ठीक है। अपने रिस्क पे अपनी टीम में रखो या फिर अपने रिस्क पे अपनी टीम से करो drop. Devon Conway, James Vince दो सेफ ऑप्शन। मिडल में कोई बढ़िया प्लेयर चाहिए तो फिर आप लोग लुइस डुप्लोई को भी टीम में ट्राई कर सकते हो। Josh Garton I think important रहेगा, क्योंकि गेंदबाजी जरूर करेगा और बल्लेबाजी आएगी तो वहाँ पे बढ़िया रन कर सकता है, ठीक है। तो गार्टन मेरे हिसाब से बढ़िया ऑप्शन आपके लिए बनेगा। टिम डेविड आप लोग अपने हिसाब से देख लेना भाई, क्योंकि थोड़ा नीचे बैटिंग आएगी तो आई थिंक उतना ज़्यादा इंपैक्ट छोड़ने का मौका इनको ना मिले। जॉर्डन इंपॉर्टेंट है, स्टार मार लेना। मैं यहाँ पे टाइमल मिल्स के साथ में जा सकता हूँ, आप लोग चाहो यहाँ पे भैया ओवरटन को भी अपनी टीम में ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो ये पूरी आपको दिखेगी साउदर्न ब्रेव की टीम, सभी प्लेयर के the hundred के स्टेट्स है। इस सीजन साउदर्न ब्रेव के प्लेयर की परफॉर्मेंस उतनी बढ़िया नहीं देखने को मिली है। डीवन कॉनवे साढ़े उन्नीस का एवरेज, फिन एलन साढ़े इक्कीस का एवरेज। डीवन कॉनवे ओपनिंग करते हुए साढ़े उन्नीस का जो एवरेज है मेरे हिसाब से उतना ज़्यादा बढ़िया नहीं है, क्योंकि भाई साहब पूरी इनके पास में ना हंड्रेड बॉल्स होती है, तो इनसे कहीं ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस की मैं उम्मीद कर सकता था। बाकी पूरे स्टैट्स आपने देख लिए, दोनों टीम्स के प्लेयर्स के हेड टू हेड स्टैट्स आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर रिसेंट मैचेस किसको कितने विकेट मिले वो चीज़ भी भाई साहब आपके सामने, और ये चीज़ आपकी काफ़ी हेल्प कर सकती है। नॉर्मली आपको बता दिया विकेट में आपको स्पिन नहीं दिखेगा, लेकिन भाई अगर स्पिनर्स के सामने हिटिंग करने बल्लेबाज जाएगा तो उस केस में विकेट जा सकते हैं, लेकिन पिच के ऊपर गेंद गिरने के बाद में टर्न होते हुए आपको नहीं दिखेगी, ये चीज़ तो बिल्कुल श्योर है, ठीक है। तो पूरे स्टैट्स देख लो। सेकंड बैटिंग को थोड़ा सा यहाँ पर एडवांटेज हो सकता है, जो कि आप लोग यहाँ से देख भी पाओगे। एक सौ पैंतालीस के आसपास का एवरेज स्कोर रहेगा, इतने के स्कोर के हिसाब से आप लोग अपना टीम सिलेक्शन कर सकते हो। अभी चलते दोस्तों अपनी डेमो टीम पे, एक बार इस मैच की डेमो टीम देख लेते भाई। लेकिन उससे पहले अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो फटाफट वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और नोटिफिकेशन बेल को भी जरूर से ऑन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक आपको नीचे comment सेक्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप लोग टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी अपडेट्स होंगी तो आपको फाइनली जो है टॉस के बाद में टेलीग्राम पर मैं सारी अपडेट्स देने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों फिर अपने डेमो टीम कॉम्बिनेशन पर चलते हैं।
अब यहाँ से देखो डेमो टीम की अगर मैं बात करूँ तो विकेट कीपिंग सेक्शन में तीन ऑप्शंस आपको दिखेगी, डेवन कॉनवे की, फिन एलन की और यहाँ पे टॉम बेंटन की। तीनों काफ़ी बढ़िया प्लेयर है। अगर आपको कोई स्ट्रॉन्ग प्लेयर चाहिए जो टिक के बैटिंग कर सके विकेट पे, जो अपना विकेट थ्रो करके ना जाए, सामने वाली टीम के गेंदबाजों को मेहनत करनी पड़े, तो आप लोग जाओगे डेवन कॉनवे के साथ में। और स्मॉल लीग में आई थिंक आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। बेस्ट इसलिए क्योंकि भाई हर बंदा डेवन कॉनवे के साथ में आएगा, तो अगर आप लोग बड़ा रिस्क नहीं ले सकते तो आप लोग डेवन कॉनवे के साथ में ही जाओ, ठीक है। Finn Allen hit and miss वाला प्लेयर है। टॉम बेंटन को आप लोग ट्राई कर सकते हो एज ए यूनिक, जिनका सिलेक्शन काफ़ी कम है लेकिन प्लेयर काफ़ी बढ़िया। बाकी the hundred के मैचेस में उतने कुछ खास आंकड़े मुझे इनके नहीं दिखे। बैटिंग सेक्शन के अंदर आओगे दोस्तों, यहाँ से सबसे पहले लुइस डुप्लोय, जो कि मिडल में आपको अच्छा प्लेयर मिल जाएगा, तो मैं इसके साथ में फिलहाल अपनी टीम में जाऊंगा। जेम्स विंस के साथ में तो मैं जाऊंगा बॉस, ये तो मैं आपको ऑलरेडी क्लियर कर चुका हूँ। एडम लिथ के स्टैट जो है the hundred के मैचेस में काफ़ी बढ़िया है। एडम होसे अगर आपको लोअर ऑर्डर में कोई बढ़िया प्लेयर चाहिए तो इनके साथ में जाओ। मिडल में कोई आपको NOS के साइड से बढ़िया प्लेयर चाहिए तो फिर आप लोग जाओगे यहाँ से हैरी ब्रुक के साथ में, ये भी काफ़ी अच्छी हिटिंग कर सकते हैं। फिलहाल मैं दो प्लेयर पिक करूंगा, लेकिन ऑलराउंडर डिपार्टमेंट के अंदर मैट शॉर्ट रहेगा, टिम डेविड के साथ में जा सकते हो। इवन टीम चाहे इनके साथ में गेंदबाजी में भी उतर सकती है, लेकिन उसके चांसेस थोड़े से कम रहेंगे, ठीक है। क्रैग ओवरटन के साथ में चलेंगे, डेविड वीजा बहुत बढ़िया विकल्प हो सकते हैं दोस्तों, ट्राई कर सकते हो। जेम्स फुलर आपके पास में ऑप्शन रहेगी। उससे पहले मैं चलूँगा बॉलिंग सेक्शन में। सबसे पहले जो मेरे हिसाब से मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स है उनके ऊपर थोड़ा सा फोकस करेंगे। वेन पार्नेल, क्रिस जॉर्डन रहेंगे। उसके बाद में मैं नीचे आऊँगा, यहाँ से मुझे चाहिए भाई जॉर्ज गार्टन, जो कि बैटिंग बैकअप अपने को दे सकते हैं, ठीक है। अभी आप लोग देख पाओगे आठ जो प्लेयर है वो अपनी टीम में आ चुके हैं। ये आठ प्लेयर मेरे हिसाब से आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स रहेंगी। अब देखो तीन ऑप्शंस बचेगी, जिसमें आप लोग अभी भी एक प्लेयर इजीली चाहो यहाँ पे भैया कौन सी टीम की साइड से, NOS की साइड से एक गेंदबाज कम से कम आपको चाहिए, क्योंकि भाई हंड्रेड बॉल्स का मैच है, तीन गेंदबाजों के साथ में आई थिंक आपको उतरना पड़ेगा। रीस टोपले आपके पास में ऑप्शन है, टाइमल मिल्स को SOB की साइड से ट्राई कर सकते हो, ब्राइडन कर से आपके पास में ऑप्शन रहेगी। आदिल रशीद अगर आपको स्पिन डिपार्टमेंट का कोई प्लेयर चाहिए तो इनके साथ में जाओ। यहाँ से मैं फिलहाल चलूँगा भैया डेविड वीजा के साथ में, क्योंकि बैटिंग बैकअप देख के मैं इनको टीम में पिक कर रहा हूँ। इवन इनकी बैटिंग आएगी तो शायद थोड़े बहुत रन भी करके दे, और कम से कम अगर अपनी पंद्रह गेंदें करवाए ना तो बहुत बढ़िया ऑप्शन बन जाएंगे, ठीक है। टिम डेविड के साथ में सेफली खेल सकते हो, दस प्लेयर की टीम बन जाएगी। और भाई साहब इधर से अगर मैं बात करूँ तो फिर मैं जाऊँगा एडम लिथ के साथ में। मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन अभी आप लोग देख पाओगे, ठीक है। ये माई फैब इलेवन पे मेरा जो है ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन है। बाकी ड्रीम इलेवन की जो टीम रहेगी या फिर अदर किसी फैंटेसी ऐप की जो टीम्स रहेगी वो आपको टेलीग्राम पे मैं अपडेट से ज़रूर से कर दूंगा, क्योंकि उनके अंदर थोड़ा सा टीम जो है आपको यूनिक बनाना पड़ेगा, ठीक है। ये मेरा ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन है। अपने अकॉर्डिंग अगर आप लोग कोई भी चेंज करना चाहो कर सकते हो भाई, चॉइस आपकी रहेगी। टिम डेविड की जगह पे आप लोग NOS की साइड से एक एक्स्ट्रा बल्लेबाज भी पिक कर सकते हो, ये चेंज आप लोग अपने हिसाब से देख लेना। कैप्टनसी में देखो यहाँ पे मैट शॉर्ट बढ़िया ऑप्शन है, ठीक है। वाइस कैप्टनसी डिपेंड आपके ऊपर करता है, जेम्स विंस को करो, यहाँ से डेवन कॉनवे को करो, क्रिस जॉर्डन को करो, जो कि भाई गेंदबाजी बढ़िया दे सकते हैं। गार्टन आपके लिए थोड़ा सा यूनिक पिक रहेंगे भाई कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में, तो आप लोग गार्टन के साथ में थोड़ा सा डिफरेंशियली कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में खेल सकते हो। फिलहाल मेरी जो टीम में कैप्टन रहेंगे वो तो देखो मैट शॉर्ट रहेंगे। यहाँ से अगर मैं वाइस कैप्टनसी की बात करूँगा तो फिलहाल मेरी टीम में वाइस कैप्टनसी में आपको यहाँ पे क्रिस जॉर्डन दिखेंगे, क्योंकि भाई गेंदबाजी बढ़िया करवाई है और विकेट निकाले लगातार डेथ के अंदर भी गेंदबाजी करेंगे, वो प्लस पॉइंट रहेगा, ठीक है। तो ये मेरा प्लेयर जो है टीम सिलेक्शन है दोस्तों ग्यारह प्लेयर्स का, आप लोग अपने अकॉर्डिंग कोई भी चेंज करना चाहो तो कर सकते हो।
उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आए तो यार वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच की वीडियोज़ आपको मिस नहीं करनी है। टेलीग्राम के साथ में जुड़ जाना भाई, इसी वीडियो के comment सेक्शन में जाओगे सबसे टॉप में आपको एक पिंड comment मिलेगा, वहाँ पे Telegram Channel का लिंक है, सिंपली वहाँ से ज्वाइन कर सकते हो। मिलते हैं दोस्तों फिर अगले मैच की वीडियो में। उम्मीद करता हूँ आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम कॉम्बिनेशन बनाओगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।